नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम calcium के हाइपो और हाइपर दोनों कंडीशन को समझने की कोशिश करेंगे। Calcium का लेवल जब हमारे ब्लड प्लाज्मा में एक नॉर्मल रेंज से घट जाता है तब हम इसको Hypocalcemia बोलते हैं, और जब calcium का रेंज या calcium का लेवल हमारे ब्लड प्लाज्मा के अंदर एक नॉर्मल रेंज से ऊपर हो जाता है, एक्सीड कर जाता है, तब हम इसको Hypercalcemia के नाम से जानते हैं। ये दोनों ऐसी कंडीशन है जिसमें बॉडी को नुकसान होता है। बॉडी के जो calcium का अपना एक फंक्शन होता है, इस, इसके कारण से calcium अपना फंक्शन प्रॉपर रूप से नहीं कर पाता। जिसमें कम हो जाती है उसमें उसकी फंक्शन अल्टर हो जाती है, और इस रूप में अल्टर होती है कि वो फंक्शन वो कम कर पाता है या ना कर पाता है। और अगर बढ़ जाता है तो उसमें भी अल्टरेशन आती है उस फंक्शन में, और वो फंक्शन या तो हाइपर एक्टिव होकर होता है या फिर अल्टर्ड होता है, यानी गड़बड़ होता है। दोनों कंडीशन में वो सही से नहीं हो पाता है। तो इन दोनों चीज़ों को आज समझेंगे कि Hypocalcemia और Hypercalcemia क्या है, और उन दोनों के कॉजेटिव एजेंट क्या है, कॉजेटिव फैक्टर क्या है, और उसके इफेक्ट क्या देखने को मिलते हैं। आइए चलते शुरू करते हैं। देखिए, Hypocalcemia कहने का मतलब है ये तीन वर्ड से मिलके बना है। एक हाइपो, हाइपो मीन्स कम, calcium मतलब यहाँ से calcium से लिया गया, और ईमिया मतलब ब्लड, यानी ब्लड प्लाज्मा के अंदर calcium का लेवल नॉर्मल रेंज से कम हो जाना ही Hypocalcemia कहलाता है। Hypercalcemia, देखिए हाइपर मीन्स होता है कि ज़्यादा, कैल मीन्स यहाँ calcium से लिया गया, और ईमिया यानी कि ब्लड, यानी ब्लड प्लाज्मा के अंदर calcium का लेवल एक नॉर्मल रेंज से ऊपर हो जाए तो Hypercalcemia बोलेंगे। अगर इसको डेफिनेशन के तौर पे या शॉर्ट टर्म में इसको हम यूज़ करें तो कुल लो calcium लेवल ही कहलाता है Hypocalcemia, और हाई calcium लेवल जो ब्लड के अंदर है ये कहलाता है Hypercalcemia. अगर Hypocalcemia के अगर हम कॉज देखें तो इसका पहला आता है हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। देखिए, parathyroid एक ग्लैंड होता है जो हमारे यहाँ पे पाया जाता है, ये जो थायराइड ग्लैंड है जस्ट उसके नीचे पाया जाता है। तो जो ये parathyroid जो ग्लैंड होता है ये calcium के रेगुलेशन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर वो parathyroid जो हार्मोन जो ग्लैंड है, अगर वो हाइपो कंडीशन में आ जाता है, that means वो रिड्यूस हो जाता है, वो सिकुड़ जाता है, श्रिंकन स्टेज में आ जाता है, या फिर आ, मतलब उसका सिक्रेशन कम होता है, तो calcium को रेगुलेट सही से नहीं कर पाता और फाइनली calcium का लेवल हमारे ब्लड प्लाज्मा में कम हो जाता है। दूसरा कारण होता है या तो रिमूवल है parathyroid ग्लैंड, यानी जो parathyroid ग्लैंड है अगर वो रिमूव कर दिया गया, कोई सर्जिकल ऑपरेशन करके सर्जरी के थ्रू उसको बाहर निकाल दिया गया है, तो उसको calcium को रेगुलेट करने वाला कुछ नहीं है, क्योंकि parathyroid ही रेगुलेट करता है, तो उस केसेस में भी calcium का लेवल बॉडी में कम हो जाता है। और तीसरा है low dietary intake of calcium, यानी आप अपने खान पान में ऐसा डाइट ले रहे हैं जो calcium वाला नहीं है, या ऐसा है जो बहुत कम मात्रा में आप calcium ले रहे हैं, तो उस कारण से भी आपके बॉडी में calcium की कमी हो जाती है। यानी इसके मेनली तीन कारण निकल के आते हैं, या तो आपका जो थायराइड ग्लैंड है वो सिकुड़ रहा है, वो वो ख़राब हो रहा हो उस कारण से, या फिर वो ठीक है लेकिन वो उस मात्रा में नहीं सिक्रेट कर रहा है जितना उसको, जितना रेगुलेट करना चाहिए, तो उस कारण से भी ये calcium का लेवल कम हो जाता है, या फिर वो रिलीज़ हो गया, निकल गया है, या नहीं तो आप calcium डाइट कम ले रहे हैं। अगर हाइपर calcium की कॉज के बारे में बात करें तो इसके बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, यानी कि हाइपर parathyroid थायरॉइडिज्म हो जाए, यानी कि <clears throat> जो थायराइड ग्लैंड है वो अपने नॉर्मल जितनी सेक्रेशन होती है डेली उससे ज़्यादा रिलीज़ करने लग जाए, तो उससे calcium का लेवल हमारे ब्लड प्लाज्मा में ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि वो ज़्यादा रेगुलेट करेगा और बढ़ जाएगा। दूसरा है मैलिग्नेंसी और पैराथायरॉयडिज्म। मैलिग्नेंसी कहने का मतलब होता है cancer, यानी कि parathyroid gland, parathyroid gland के जो जितने भी सेल हैं अगर उसके अंदर म्यूटेशन आ जाए और वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में बड़े होने लग जाए, ज़्यादा सेल पैदा करने लग जाए, तो इस केसेस में क्या होगा, जितने ज़्यादा सेल जितनी बड़ी साइज़ उसके अकॉर्डिंग वो उतना ही ज़्यादा सेक्रेशन प्रोड्यूस करेंगे, तो उसमें भी जो calcium का जो रेगुलेशन है बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि ज़्यादा बड़े ज़्यादा सेल होंगे cancer के कारण तो उसके कारण ज़्यादा सेक्रेशंस भी आएंगे उनकी parathyroid हार्मोन की, और जैसे parathyroid हार्मोन ज़्यादा रिलीज होंगे तो calcium के लेवल को भी वो ज़्यादा बढ़ा देंगे वो, तो एक ये कारण होता है। नेक्स्ट कारण होता है high dietary intake of calcium, यानी आप अपने डाइट में ऐसा डाइट ले रहे हैं जिसमें calcium रिच डाइट ज़्यादा है, यानी कि वो कुछ ऐसा ले रहे हैं जिसमें calcium की मात्रा ज़्यादा होती है। तो इस तरह से इसके तीन ऐसे कॉज है जिसके कारण से calcium बढ़ जाता है। अब अगर हम देखें कि calcium अगर कम हो जाए हो रहा है यानी Hypocalcemia है, तो इसमें hypocalcemia होने पे क्या-क्या इफेक्ट देखने को मिलता है। तो पहला चीज़ बोन डिजीज़ और जो डेंटल डिजीज़ है, ये दोनों चीज़ देखने को मिलता है। बोन डिजीज़ में क्या होगा, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी, हड्डियाँ पतली लचीली सी बन जाएगी, बहुत पतली पतली सी हड्डियाँ नज़र आएगी और कमज़ोर हो सही हो जाएगी। ऐसा लगेगा जैसे कि एकदम पतली सी है वो, खोखली सी जैसी नज़र आएगी। ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि एक तरीके से यूँ कहें कि हड्डियाँ गलने सी लग जाएंगी, इस तरह के डिजीज़ होने लग जाएंगे, दांत झड़ के गिरने लग जाएंगे, इस सारी इस, इस तरह की परेशानी आने लग जाएगा। अल्टर्ड सेल मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट, देखिए calcium का सेल मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहाँ पे सेल के बाहर ईसीएफ से आईसीएफ में कुछ आए और आईसीएफ से ईसीएफ में कुछ जाए, तो यहाँ पे calcium आयन जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा इसका इम्पोर्टेंट रोल होता है किसी ट्रांसपोर्ट में, सेलुलर ट्रांसपोर्ट में। तो यानी कि जो सेलुलर ट्रांसपोर्ट का जो मैकेनिज्म है वो अल्टर हो जाएगा। दूसरा अल्टर्ड न्यूरोट्रांसमीटर रेगुलेशन, जो न्यूरोट्रांसमीटर है, जो एक नर्व सेल होता है, वो एक नर्व सेल बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज़ करते हैं और इसी न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज़ के कारण साइनेप्स बनते हैं, जिसमें एक नर्व सेल दूसरे नर्व सेल को अपनी मैसेज दूसरे को ट्रांसफ़र करता है। तो वो जो साइनेप्स का फॉर्मेशन जब हो रहा होता है तो उसमें calcium का एक रोल होता है। वो calcium की कमी से वो साइनेप्स जो न्यूरोट्रांसमीटर का जो मैकेनिज्म है वो अल्टर कर जाएगा और वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट है रिड्यूस मस्कुलर कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी। ये मसल के ऊपर इसका एक इफेक्ट होता है जिसके कारण मसल में कॉन्ट्रैक्शन आती है, सिकुड़न आती है। अगर इसकी मात्रा कम हो जाएगी तो मस्कुलर जो कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी है वो कम हो जाएगा। नेक्स्ट है रिड्यूस एंडोक्राइन सेक्रेशन। जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं जिसके एंजाइम या हार्मोन्स रिलीज होते हैं जिन ग्लैंड से, उनका सेक्रेशंस भी कम हो जाएगा क्योंकि वो भी calcium से रेगुलेट होते हैं। और इसके अपोजिट में Hypercalcemia में, कैल्सीमिया में होगा, यानी जो फंक्शन हो रहा है, यानी कि बोन होगा, लगभग लंबे लंबे बोन होंगे, ऐसा लगेगा दांतें लंबी लंबी निकल जाएगी, कभी इधर दांत निकल रही उधर दांत निकल रही है, ज़्यादा दांत निकलेंगे, बोन का डिफॉर्मिटी जा सकती है, एनाटॉमिकल डिफॉर्मिटी ज़्यादा देखने को मिल सकती है। हाइपर सेलुलर ट्रांसपोर्ट या अल्टर्ड हो जाएगा, जो सेल के अंदर जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है ये तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, नहीं तो अल्टर कर जाएगा। फिर अल्टर्ड न्यूरोट्रांसमीटर रेगुलेशन, जो मैंने बताया न्यूरोट्रांसमीटर है, इसका जो रेगुलेशन है यानी साइनेप्टिक जो रेगुलेशन है वो अल्टर्ड हो जाएगा। इंक्रीज मस्कुलर कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, और जो मसल्स है उसके अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी है यानी सिकुड़ने की जो क्षमता है वो बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। Enhance endocrine secretion, enhance endocrine secretion कहने का मतलब है जो हमारा एंडोक्राइन ग्लैंड है उससे उससे जो भी सेक्रेशन रिलीज होते हैं उसकी सेक्रेशन करने की जो मात्रा है वो बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा होगा। तो इस तरह से Hypocalcemia और Hypercalcemia दोनों हमारे लिए नुकसानदायक होती है। नॉर्मल ये होता है कि हमारी बॉडी में नॉर्मल calcium का लेवल बना रहे, वो हमारे लिए सबसे बेस्ट है। तो ऐसा कोई डाइट ना ले, ऐसा कोई कॉज अपने बॉडी के अंदर ना आने दे जो हाइपो में हो जाए, या ऐसा कुछ ना ले, या ऐसा ज़्यादा calcium की डाइट ना ले जो हाइपर में हो जाए, ठीक है। लेकिन calcium चाहे हाइपो में हो चाहे हाइपर में हो, उसका अब्जॉर्प्शन के लिए एक्टिवेटेड जो एक्टिव फॉर्म में जो vitamin D होता है, एक्टिव vitamin D, इसका होना बहुत ज़रूरी होता है। ये फैट सोलूबल होता है और बिना vitamin D जो एक्टिव फॉर्म का जो vitamin D है, जिससे वन ट्वेंटी फाइव हाइड्रोक्सी जो vitamin D है, कैल्सिकोल कोलीकैल्सिट्रोल जिसको नाम से हम जानते हैं, इसका होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके बगैर ये calcium का ऑब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो अगले वीडियो में मिलते हैं कि calcium, calcium से बारे में तो हमने देख लिया, फॉस्फेट को लेके मिलते हैं कि फॉस्फेट का रेगुलेशन कैसे होता है, फॉस्फेट का लेवल बढ़ जाए तो उसको क्या बोलेंगे, अगर घट जाए तो क्या बोलेंगे, और उससे कैसे इफेक्ट उसको दिखाई देते हैं और उसका कॉज क्या है। तब तक के लिए शुक्रिया।